हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम adverb ऑफ degree के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं adverb ऑफ degree होते क्या है। तो adverbs of degree tell us about the intensity और degree of an action, adjective और अनदर adverb. जो adverb ऑफ degree होती है वो हमें बताती है, किसके बारे में बताती है? इंटेंसिटी के बारे में या degree के बारे में। अब किसकी इंटेंसिटी या किसकी degree के बारे में बताती है? किसी एक्शन, किसी Adjective या किसी दूसरी Adverb. आप यहाँ पे एक्शन को Verb समझ सकते हैं। तो अब इसका क्या अर्थ निकला? इसका अर्थ निकला कि जिन शब्दों का प्रयोग हम किसी Verb, किसी Adjective या किसी दूसरी Adverb की इंटेंसिटी या degree के बारे में बताने के लिए करते हैं, उन शब्दों का, उन शब्दों को हम adverb ऑफ degree कहते हैं। अब हम आमतौर पर किन शब्दों का प्रयोग आ, किसी एक्शन या Adjective या Adverb की इंटेंसिटी या degree बताने के लिए करते हैं, तो वो शब्द कुछ ये हैं, जैसे almost, nearly, quite, just, too, enough, hardly, scarcely, completely, very, extremely. ठीक है, तो इन शब्दों का प्रयोग हम किसी एक्शन, Adjective या किसी दूसरी Adverb की इंटेंसिटी या degree के बारे में बताने के लिए कर सकते हैं। तो इन शब्दों को हम adverb ऑफ degree कहते हैं। अब यही शब्द ये नहीं है कि जिनको हम adverb ऑफ degree के रूप में यूज करते हैं, इसके अलावा और भी बहुत से शब्द हो सकते हैं जिनको हम adverb ऑफ degree के रूप में यूज कर सकते हैं, जिनको हम अभी इसी वीडियो में आगे पढ़ेंगे। दूसरा, आप एक दूसरे तरीके से भी जो है किसी सेंटेंस में adverb ऑफ degree को फाइंड आउट कर सकते हैं। वो कैसे? वो ऐसे कर सकते हैं कि जिस भी सेंटेंस में आपको कोई शब्द how much का रिप्लाई मिले, किसका? How much का। तो how much क्या, अगर कोई भी वर्ड लिखा हुआ है जो how much का रिप्लाई है किसी सेंटेंस में, तो वो शब्द adverb ऑफ degree ही होगा। जैसे अगर मैं कहूँ the water is extremely cold, ठीक है, अब पानी जो है बहुत ठंडा है, तो अब ये जो एक्सट्रीमली है ये how much का रिप्लाई है, ये हमें बता रहा है कि how much cold, तो how much cold, extremely cold, तो ये how much का रिप्लाई है। तो how much cold it means extremely cold, तो ये how much का रिप्लाई होने की वजह से ये जो एक्सट्रीमली है ये adverb ऑफ degree है।
अब जैसा कि मैंने आपको बताया था, हमने अभी अभी पढ़ा है कि जो Adverb ऑफ degree होती है, कोई भी शब्द अगर Adverb ऑफ degree होगा तो वो किसी Verb या किसी Adjective या किसी दूसरी Adverb की इंटेंसिटी या degree के बारे में बताएगा। तो हम इस टेबल में ये समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो Adverb ऑफ degree है ये Adjective, Verb या Adverb की इंटेंसिटी या degree के बारे में कैसे बताता है। तो इस चीज़ को समझने के लिए हम इस टेबल में कुछ examples देखेंगे। तो सबसे पहले हम इस एग्जाम्पल को देखते हैं, the water was extremely cold. अब यहाँ पे जो एक्सट्रीमली है ये Adverb ऑफ degree है। अब ये किस Adjective के लिए लिखा गया है? इस कोल्ड के लिए, ठीक है। अब इस कोल्ड जो Adjective है इसकी degree के बारे में बताने के लिए ये extremely adverb of degree use की गई है। तो यहाँ पर ये Adverb ऑफ degree किसको मॉडिफाई कर रही है? Adjective को, ठीक है। अब इस एग्जाम्पल में देखते हैं, the movie is quite interesting. अब यहाँ पर जो ये Adverb ऑफ degree है क्वाइट, ये किसको मॉडिफाई कर रही है? इंटरेस्टिंग Adjective को, ठीक है ना। तो इसमें जो ये एक्सट्रीमली है ये इस कोल्ड को मॉडिफाई कर रही है, इसमें जो Adverb ऑफ degree है ये इस Adjective को मॉडिफाई कर रही है। तो इस तरह से जो Adverb ऑफ degree है ये Adjective को मॉडिफाई करने के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं। इसके बाद इन दो examples में देखिए, इन examples में जो Adverb ऑफ degree है वो जिस प्रकार से इन एग्जाम इन दोनों examples में ये Adjective को मॉडिफाई कर रही थी, तो ये दो जो एग्जाम्पल हैं ये इनमें ये बताया गया है कि Verb को मॉडिफाई करने के लिए Adverb ऑफ degree का प्रयोग हम कैसे करते हैं। तो देखिए, ही वाज जस्ट लीविंग। अब यहाँ पे जस्ट Adverb ऑफ degree है, ये जिस शब्द को मॉडिफाई कर रही है वो है लिविंग, और लिविंग यहाँ पे क्या है? Verb. तो इस सेंटेंस में हमें ये पता चलता है कि Adverb ऑफ degree को हम Verb को मॉडिफाई करने के लिए यूज कर सकते हैं। इसी प्रकार से इस एग्जाम्पल में आ जाइए, सी हैज़ ऑलमोस्ट फिनिश्ड। अब यहाँ पर जो ऑलमोस्ट है ये Adverb ऑफ degree है, और ये जिस शब्द को मॉडिफाई कर रही है वो शब्द है फिनिश्ड, और फिनिश्ड यहाँ पे क्या है? Verb. तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो Adverb ऑफ degree है उसको हम किसी Verb को मॉडिफाई करने के लिए यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि Adverb ऑफ degree को हम Adverb को मॉडिफाई करने के लिए कैसे यूज करेंगे। तो देखिए, ये examples हमें बता रहे हैं कि Adverb ऑफ degree का प्रयोग हम Adverb को मॉडिफाई करने के लिए भी कर सकते हैं। तो देखिए, she is running very fast. अब यहाँ पर जो फास्ट है ये Adverb है, ठीक है। अब इस Adverb को मॉडिफाई करने के लिए ये वर्ड यूज किया गया है वेरी, जो कि Adverb ऑफ degree है।
अब इसी प्रकार से इस एग्जाम्पल में you are walking too slowly, अब यहाँ पे स्लोली Adjective है। अब इस Adjective को मॉडिफाई करने के लिए टू वर्ड का यूज़ किया गया है और टू यहाँ पे क्या है, Adverb of degree है। नेक्स्ट है you are running fast enough. अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने की बात है, यहाँ पर जो इनफ है ये Adverb of degree है, ठीक है, ये Adverb of degree है। अब ये किसको मॉडिफाई कर रहा है, ये इस फास्ट Adverb को मॉडिफाई कर रहा है। तो इस चीज़ को समझने के लिए हमें पीछे के कुछ वीडियोस देखने पड़ेंगे। तो पीछे के किसी वीडियो में मैंने बताया था इनफ के बारे में, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफली बता देता हूँ इनफ के बारे में कि इनफ जो होता है, इनफ जो होता है इसको हम Noun के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब Noun को मॉडिफाई भी कर सकता है ये, और ये किसी Adjective या Adverb को भी मॉडिफाई कर सकता है, ठीक है। तो जब ये Noun को मॉडिफाई करता है, जब हम इनफ का प्रयोग Noun को मॉडिफाई करवाने के लिए करते हैं तो ये Adjective का काम करता है, क्योंकि Noun को मॉडिफाई करता है तो Noun को मॉडिफाई करने वाले सभी शब्द Adjective होते हैं। तो जब किसी Noun को मॉडिफाई करने के लिए हम इस इनफ का प्रयोग करते हैं तो ये Adjective होता है। जैसे अगर मैं लिखूं इनफ फूड, सॉरी इसकी स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक हो गई यहाँ पे, तो यहाँ पर मैं अगर लिखता हूँ इनफ फूड, तो यहाँ पे फूड क्या हो गया, ये Noun हो गया। अब इस Noun को मॉडिफाई करने के लिए इस इनफ का यूज़ किया गया तो इनफ यहाँ पे Adjective हो गया। तो जब हम इनफ को किसी Noun को मॉडिफाई करने के लिए लिखते हैं या यूज़ करते हैं तो ऐसी सिचुएशन में इनफ को उस Noun से पहले लिखा जाता है, ठीक है। लेकिन अगर हम इनफ का प्रयोग किसी Adjective या Adverb को मॉडिफाई करवाने के लिए करते हैं तो इनफ को उस Adjective या Adverb जिसको ये मॉडिफाई करता है उसके बाद लिखा जाता है। जैसे अगर मैं कहूँ रिच इनफ, रिच इनफ, तो अगर मैं यहाँ पे देखिए ये जो रिच है ये यहाँ पे Adjective है, ठीक है, ये यहाँ पे Adjective है। अब Adjective को मॉडिफाई करने के लिए मैंने इस इनफ का यूज़ किया तो मैं इस Adjective के बाद इसको यूज़ करूँगा, ठीक है। तो जब भी आप इनफ का यूज़ किसी Noun को मॉडिफाई करने के लिए करते हैं तो उस Noun के पहले इसको लिखा जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप इनफ का प्रयोग किसी Adjective या Adverb को मॉडिफाई करने के लिए करते हैं तो इनफ को उस Adjective या Adverb के बाद लिखा जाता है। तो ऐसा ही यहाँ पे हुआ है, you are running very fast, you are running fast enough. तो यहाँ पर जो इनफ है ये इस फास्ट Adjective को मॉडिफाई कर रहा है। तो जब भी हम इनफ का प्रयोग किसी Adjective को मॉडिफाई करने के लिए करते हैं तो उस Adjective के बाद इसको यूज करते हैं। तो ये Adverb of degree है, यहाँ पे Adverb of degree यहाँ पर ये है, ठीक है ना। ये इस फास्ट को मॉडिफाई कर रहा है, फास्ट यहाँ पे Adverb है।
तो इस तरह से जो Adverb of degree है वो किसी भी Adjective को मॉडिफाई कर सकती है, किसी Verb को मॉडिफाई कर सकती है, किसी दूसरी Adverb को भी मॉडिफाई कर सकती है, और ये सब हम इन Examples में समझ चुके हैं। अब हम बात करते हैं how much का रिप्लाई होता है ये, ठीक है ना। जैसे मैंने आपको बताया था Adverb of degree how much का रिप्लाई होता है। तो देखिए, the water was extremely cold, तो how much cold, extremely. The movie is quite interesting, तो how much interesting, quite, ठीक है। तो इस तरह से जो Adverb of degree होती है वो how much का रिप्लाई होती है सेंटेंस में। तो जब भी आपको सेंटेंस में किसी Adverb of degree को फाइंड आउट करना हो तो it means वो how much का रिप्लाई होगी। अब हमने बात की थी कि जो Adverb of degree है वो किसी Verb, किसी Adverb या किसी Adjective के जो है इंटेंसिटी या degree के बारे में बताती है। अब ये इंटेंसिटी और degree का जो लेवल होता है वो अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। तो कुछ Verb, Adverb या Adjective की degree या इंटेंसिटी को मेजर किया जा सकता है और कुछ Verb, Adverb और Adjective की इंटेंसिटी या degree को मेजर नहीं किया जा सकता है। अब जिस Adjective, Adverb या Verb की इंटेंसिटी को मेजर किया जा सकता है तो उस Verb, Adverb या Adjective की इंटेंसिटी का लेवल माइल्ड भी हो सकता है, मीडियम भी हो सकता है और स्ट्रॉन्ग भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन जिन Adjective या Adverb या Verb की इंटेंसिटी को मेजर नहीं किया जा सकता है तो उस Adjective, Adverb या Verb की इंटेंसिटी या degree का जो लेवल होगा वो सिर्फ एब्सोल्यूट ही होगा। अब इस चीज़ को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। अब ये पिक्चर आप देखिए, इस पिक्चर में हम सबसे पहले समझेंगे हॉट और कोल्ड Adjective को, ठीक है। अब हॉट और कोल्ड जो Adjective है इसकी जो degree है या इस, इनकी जो इंटेंसिटी है इसको मेजर कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे हॉट को लेते हैं, अब कोई चीज़ फेयरली हॉट है मान लीजिए, तो इसका मतलब वो इतनी हॉट है कि हम उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए चाय है, अगर हम कहते हैं चाय जो है वो फेयरली हॉट है तो इसका मतलब वो पीने योग्य है, ठीक है। अगर हम कहते हैं रादर हॉट है चाय, तो इसका मतलब वो हम पी नहीं सकते हैं, ठीक है ना। वो हॉट है, रादर हॉट है मतलब ज़्यादा हॉट है, उसको हम पी नहीं सकते हैं, पीने योग्य नहीं है, हमें उसको पीने योग्य करने के लिए थोड़ा सा ठंडा करना पड़ेगा, तो ठीक है ना। तो थोड़ा सा ठंडा करेंगे तो इसका मतलब उसकी degree नीचे आएगी उसकी, अब नीचे आएगी तो वो फेयरली हॉट हो जाएगी, तब उसको हम पी सकते हैं। उसके बाद तो इस तरह से देखिए ये फेयरली हॉट है, ये थोड़ी थोड़ी degree इसकी लो है, ठीक है ना। अब इसकी degree बढ़ जाएगी तो ये रादर हॉट हो जाएगी, इसके बाद थोड़ी और degree बढ़ जाएगी तो ये हॉट हो जाएगी, ठीक है ना। ये न्यूट्रल जो है ना लेवल है degree का।
इसके बाद और ज़्यादा हॉट हो जाएगी तो वेरी हॉट भी हो सकती है कोई चीज़, और बहुत ही ज़्यादा हॉट होगी तो हम कहेंगे एक्सट्रीमली हॉट। तो इस तरह से जो हॉट की जो इंटेंसिटी या degree है इसको मेजर कर सकते हैं। कोई भी चीज़ कम हॉट भी हो सकती है, ज़्यादा हॉट भी हो सकती है, बहुत ज़्यादा हॉट भी हो सकती है, ठीक है ना। तो इस इस Adjective का जो degree है, इंटेंसिटी है, वो स्ट्रॉन्ग भी हो सकती है, मीडियम भी हो सकती है और माइल्ड भी हो सकती है। इस प्रकार कोल्ड है कोई चीज़ मान लीजिए, तो कोल्ड है अगर हम कहेंगे फेयरली कोल्ड, मान लीजिए पानी है और वो फेयरली कोल्ड है तो हम उसमें नहा सकते हैं। उसके बाद रादर कोल्ड, रादर कोल्ड इसका मतलब थोड़ा सा ज़्यादा ठंडा है, और कोल्ड है इसका मतलब ये न्यूट्रल degree है, न्यूट्रल लेवल है degree का। उसके बाद हम कहें वेरी कोल्ड मतलब बहुत ठंडा है, भाई नहीं नहाया जाएगा, बहुत ठंडा है। और एक्सट्रीमली कोल्ड इसका मतलब तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा है, ठीक है। अब एक्सट्रीमली कोल्ड के बाद अब मान लीजिए ये हॉट है, अब हॉट फेयरली हॉट था, फिर रादर हॉट हुआ, फिर हॉट हुआ, फिर वेरी हॉट हुआ, फिर एक्सट्रीमली हॉट हुआ, और फिर एक्सट्रीमली के बाद अपनी एब्सोल्यूट स्टेट पे ये पहुंच गया और ये बॉइलिंग करने लग गया। तो ये जो बॉइलिंग Adjective बनेगा, ये जो बॉइलिंग Adjective बनेगा नॉन ग्रेडेबल हो जाएगा, क्योंकि कोई भी चीज़ जो बॉयल करती है वो हंड्रेड degree पे ही करती है, ठीक है। इस प्रकार जब कोल्ड है तो कोल्ड था, फिर फेयरली रादर कोल्ड हुआ, फिर कोल्ड हुआ, फिर वेरी कोल्ड, फिर एक्सट्रीमली कोल्ड। तो जब तक ये कोल्ड रहेगा तो कोल्ड को तो हम मेजर कर सकते हैं इसकी degree को। इस प्रकार से हॉट की जो degree है, इंटेंसिटी, इसको मेजर कर सकते हैं। लेकिन जब ये अपनी एक्सट्रीम स्टेट पे पहुंच जाएगा, एब्सोल्यूट स्टेट पे पहुंच जाएगा, तो ये बॉयल करने लग जाएगा। और जो बॉइलिंग अगर Adjective हमने यूज़ कर दिया तो ये नॉन ग्रेडेबल हो जाएगा और इसकी जो degree है उसको हम मेजर नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। कोई भी चीज़ बॉयल हंड्रेड degree पे होती है। इस प्रकार कोल्ड जब एब्सोल्यूट स्टेट में पहुंच जाएगा तो हम इसको कोल्ड नहीं कहेंगे, फिर हम इसको ये फ्रीजिंग कहेंगे, उसको मतलब जम जाएगा पानी, बिल्कुल ठंडा होकर जम जाएगा। तो फ्रीजिंग कब होती है? जीरो degree सेल्सियस पे। तो जीरो degree सेल्सियस पे जब ये पहुँच जाएगा तो फ्रीजिंग हो जाएगा। तो फ्रीजिंग Adjective जो है इसको हम एब्सोल्यूट स्टेट में कहेंगे। तो ये फ्रीजिंग Adjective नॉन ग्रेडेबल हो जाएगा, इसकी जो degree है वो एक एब्सोल्यूट ही होगी। तो कोई भी चीज़ फ्रीजिंग होती है वो अपनी एब्सोल्यूट स्टेट में होती है, बॉइलिंग होती है वो अपनी एब्सोल्यूट स्टेट में होती है। लेकिन कुछ Adjectives ऐसे होते हैं जो कम या ज़्यादा हो सकते हैं। तो बस आप इतना याद रखिए कि कोई Adjective या Adverb या आ, कोई Verb की जो degree या इंटेंसिटी होती है वो कम ज़्यादा हो सकती है, तो इसका मतलब उसके तीन लेवल होंगे, स्ट्रॉन्ग, मीडियम और माइल्ड, ठीक है ना, कम ज़्यादा हो सकते हैं। लेकिन कुछ Adjective, Adverb या Verb की जो degree या इंटेंसिटी होती है वो फिक्स होती है, वो कम ज़्यादा नहीं हो सकती। तो इसका मतलब वो एब्सोल्यूट स्टेट में ही होगा, मतलब उस degree या लेवल को हम क्या कहेंगे, एब्सोल्यूट कहेंगे। तो अब इस टेबल में हम समझते हैं कि किस प्रकार से जो Adverb of degree है ये अपने डिफरेंट लेवल को रेफर करती है। तो देखिए अब ये examples है, it is absolutely freezing outside. अब यहाँ पे जो फ्रीजिंग है ये Adjective है और एब्सोल्युटली Adverb of degree है। अब ये Adverb of degree इस फ्रीजिंग Adjective के जिस लेवल के बारे में बता रही है वो लेवल एब्सोल्यूट लेवल है, ठीक है ना, क्योंकि कोई चीज़ फ्रीजिंग होती है तो it means वो जीरो degree है, वो एब्सोल्यूट स्टेट है उसकी।
इस प्रकार से he undoubtedly stole the money. अब यहाँ पर जो स्टोल है ये Verb है और अनडाउटली Adverb ऑफ degree है। अब ये जिस लेवल के बारे में बता रही है, इस एक्शन के जिस लेवल के बारे में बता रही है, जिस इंटेंसिटी के बारे में बता रही है, वो इंटेंसिटी एब्सोल्यूट स्टेट की है। इस प्रकार से एक्सट्रीमली कोल्ड Adjective की स्ट्रॉन्ग जो है इंटेंसिटी के बारे में बता रही है। इस प्रकार से वेरी इस Adjective की जिस लेवल या इंटेंसिटी के बारे में बता रही है वो स्ट्रॉन्ग है। इस प्रकार से जो रियली है वो इस लव जो ये एक्शन है, इस एक्शन की इंटेंसिटी के बारे में बता रही है, वो इंटेंसिटी का लेवल कितना है, स्ट्रॉन्ग। इस प्रकार से जो स्पेशली है वो टेस्टी Adjective के बारे में बता रही है, जो टेस्टी Adjective का जो लेवल या इंटेंसिटी है वो एवरेज लेवल की है। इस प्रकार से अनकॉमनली है, ये बिग Adjective के बारे में बता रही है, तो बिग जो Adjective है इसके जो इंटेंसिटी या degree का जो लेवल है वो एवरेज लेवल ही जो है एवरेज है। नेक्स्ट है पर्टिकुलरली एक्साइटेड। अब the girls were particularly excited, जो एक्साइटेड है ये पास्ट पार्टिसिपल है, पास्ट पार्टिसिपल Adjective होता है, तो ये जो पर्टिकुलरली Adverb ऑफ degree है ये इस Adjective के बारे में बता रही है, तो Adjective का जो इंटेंसिटी या degree का जो लेवल है वो है एवरेज। उस प्रकार से गुड, तो गुड Adjective है, इस Adjective के बारे में ये Adverb ऑफ degree हमें बता रही है। Adverb ऑफ degree ये जो Adverb ऑफ degree है ये किस लेवल के बारे में बता रही है, इस जो गुड Adjective है इसके, तो वो जो लेवल या इंटेंसिटी का जो मतलब जो इंटेंसिटी या degree का जो लेवल है वो है एवरेज। उस प्रकार से यहाँ पर तो गुड Adjective के बारे में ये जो रिमार्केबली Adverb है ये जिस लेवल के बारे में बता रही है वो लेवल क्या है, एवरेज। अब यहाँ पे जो फेयरली है ये फेयरली इस Adjective के बारे में बता रही है। अब ये इस Adjective के जिस लेवल के बारे में बता रही है, मतलब इस Adjective की degree या इंटेंसिटी के जिस लेवल के बारे में बता रही है वो लेवल कैसा है, माइल्ड। इसी प्रकार से ये जो प्रेटी है ये भी इस Adjective की इंटेंसिटी या degree के बारे में बता रही है, तो ये इंटेंसिटी और degree का लेवल इस सेंटेंस में क्या है, माइल्ड। अब यहाँ पे इस सेंटेंस में जो है नॉट स्पेशली यूज़ किया गया है, नॉट स्पेशली जो है Adverb ऑफ degree है, तो ये adverb of degree green adjective के बारे में बता रही है, तो नॉट स्पेशली जो यूज़ किया गया है ये माइल्ड जो है लेवल को एक्सप्रेस करने के लिए यहाँ पर इसको यूज़ किया गया है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले वीडियो में हम बात करेंगे position of adverb of degree कि Adverb ऑफ degree की सेंटेंस पे पोजीशन क्या होती है, हम Adverb ऑफ degree को सेंटेंस पे कहाँ पर यूज करते हैं। तो thanks again for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Bye bye.